Hello everyone, welcome to my channel Priyanka vlog and cooking. आज मैं अपने किचन में बना रही हूँ instantdhokla की रेसिपी। बहुत ही फटाफट से बन जाती है और इसको बनाना इतना आसान है और ये सिर्फ दो ही इंग्रेडिएंट के साथ में बन करके तैयार हो जाती है। बेसिकली हमको बस दो ही इंग्रेडिएंट चाहिए इसको बनाने के लिए। तो चलिए बिना देर किए अपनी रेसिपी बनाना हम स्टार्ट करते हैं। और हाँ, आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो फटाफट से इसको सब्सक्राइब ज़रूर करना ताकि इसी तरीके की यमी recipes आप लोग एंजॉय कर सको। instantdhokla बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ले लिया है हाफ़ के जी रवा और मैंने यहाँ पे कोई मेजरिंग कप यूज़ नहीं किया है। जो हमारे घर में नॉर्मली बाउल होता है मैंने उसी से इसको मेजर कर लिया था। तो यहाँ पे मैंने हाफ़ के जी लिया है इस बाउल से मेजर करके रवा और इसी बाउल का मेजरमेंट मैं यूज़ करने वाली हूँ थ्रू आउट द वीडियो. तो मैं यहाँ पर इस कटोरी से ही ले रही हूँ थ्री फोर्थ कटोरी जितना दही। तो जितना रवा है उतना थ्री फोर्थ हमको दही ले लेना है और सेम ही कटोरी से मैंने यहाँ पर ले लिया है पानी। तो थ्री फोर्थ हमको पानी लेना है। तो जितना रवा है उसका थ्री फोर्थ दही और थ्री फोर्थ पानी, यही आपको एक मेजरमेंट फॉलो करना है। तो यहाँ पर मैंने रवा के अंदर पानी और दही मिला लिया है और इसको अच्छी तरीके से हमको फेंट लेना है ताकि ये जो दही में लम्स आपको दिखाई पड़ रहे हैं वो सारे ख़त्म हो जाएं। तो इसको बहुत बढ़िया तरीके से हमको मिलाना है और यहाँ पर जो भी मैंने मेजरमेंट बताया है ना वो बहुत ही परफेक्ट मेजरमेंट है। तो हमको एक्स्ट्रा पानी या फिर दही की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी। तो इसको मैं अच्छी तरीके से यहाँ पर फेंट करके तैयार कर लूँगी। तो बैटर हमारा अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो अभी हम इस पर ढक्कन लगा करके पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट होने देंगे। तो जब तक हमारा बैटर रेस्ट हो रहा है मैं यहाँ पे स्टीमर तैयार कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने एक बड़े से बर्तन में पानी ले लिया है, उसके अंदर लगा देना है स्टैंड। अगर आपके स्टैंड की हाइट कम है तो ही आप दो लगाएं। मेरे स्टैंड की हाइट कम थी इसलिए मैंने दो लगाया है, आप एक भी लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पर मैंने बैटर में डालने के लिए एक इंच टुकड़ा अदरक का पील करके ग्रेट कर लिया है और यहाँ पर पाँच से छः हरी मिर्चें ली हैं। तीखा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। मुझे dhokla थोड़ा चटपटा पसंद है इसलिए मैंने मिर्ची ज़्यादा रखी है। dhokla बनाने के लिए मैंने यहाँ पे केक टिन लिया है। इसके अंदर मैं डाल रही हूँ कुकिंग ऑयल और इसको अच्छी तरीके से ग्रीस कर लेना है ताकि जो भी हम dhokla यहाँ पे बनाने वाले हैं वो इसके साथ चिपके ना। आप चाहें तो केक टिन की बजाय अगर आपके पास dhokla प्लेट्स हैं तो उसको भी इसी तरीके से ग्रीस करके तैयार कर सकते हैं, या फिर कोई प्लेट हो तो उसको भी आप यूज़ में ले सकते हैं।
तो पंद्रह से बीस मिनट हो चुके हैं बैटर को रेस्ट होते हुए, इसको चेक कर लेते हैं। तो आप देख पा रहे होंगे ये बैटर जो है वो पहले से काफ़ी थिक हो गया है। तो बिल्कुल परफेक्ट ये कंसिस्टेंसी है हमारे बैटर की। तो ये बिल्कुल रेडी है, इसको एक बार मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे जो मेन बात है वो है प्रपोर्शन की। तो मैंने यहाँ पर थ्री फोर्थ डाला है दही और थ्री फोर्थ पानी आधा किलो रवा के अंदर। तो यही प्रपोर्शन से मैं हमेशा बनाती हूँ और कभी भी ये dhokla की रेसिपी बिगड़ती नहीं है। तो अब इसके अंदर हम अपना ये फ्लेवर्स ऐड कर देंगे जो हमने काट के रखा है। तो यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया है अदरक और हरी मिर्ची। आप अपने पसंद का यहाँ पे सब्ज़ी भी ऐड कर सकते हैं। इसी के साथ मैंने इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक भी डाल दिया है। इसको अच्छी तरीके से हम मिला लेंगे।
फ्लेवर्स को अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं इस बैटर को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया है और उसके बाद अब मैं एक पार्ट में डाल रही हूँ बेकिंग सोडा। तो यहाँ पर मैंने रवा जो है वो लिया था टोटल 500 ग्राम, यानी कि बैटर मिक्स करने के बाद मैंने उसको हाफ़ कर दिया है। तो ये 250 ग्राम का बैटर है। इसमें मैं ऐड कर रही हूँ आधा छोटा चम्मच जितना baking soda, okay. Baking powder नहीं है, ध्यान दीजिएगा, बेकिंग सोडा डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच। इसके बदले आप इनो फ्रूट सॉल्ट भी ले सकते हैं, बिल्कुल वैसा ही बनेगा, कोई टेस्ट में चेंजेस नहीं होंगे। तो यहाँ पर मैंने ऐड कर दिया है बेकिंग सोडा। अब इसको एक्टिवेट करने के लिए मैं इसमें ऐड कर रही हूँ आधा नींबू का रस। आप देख सकते हैं नींबू का रस डालते ही इसमें बबल्स फॉर्म हो रहे हैं, यानी कि हमारा ये बैटर को अच्छे से राइज कर देगा, ठीक है। तो बेकिंग सोडा और नींबू का रस डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने में आपको ये बात ध्यान देनी है कि इसको एक ही डायरेक्शन में बहुत ही हल्के हल्के मिक्स करना है। अगर आप विगरसली इसको स्टर करोगे ना तो ये इसका जो एरिएशन फॉर्म हो रहा है इसके अंदर वो ख़त्म हो जाएगा। तो बहुत ही हल्के हाथों से काम करना है, ठीक है। एक बार ये अच्छे से मिक्स हो जाएंगे तो हम अपने प्लेट में इसको ट्रांसफ़र कर देंगे। तो हमारा स्टीमर ऑलरेडी गर्म है, ये बात ध्यान में रखनी है। प्लेट ऑलरेडी ग्रीस्ड होना चाहिए। तो यहाँ पे बैटर अच्छे से तैयार है, तो जितना बैटर मुझे चाहिए मैं इसके अंदर डाल दूँगी। ध्यान रखिए बहुत सारा बैटर आपको प्लेट में डाल के फुल नहीं कर देना है, क्योंकि अभी ये राइज़ होगा तो इसको जगह चाहिए, तो आप उतना ही बैटर इसके अंदर ऐड करें। बैटर डालने के बाद इसको एक से दो बार टैप कर दें। उसके बाद हम इसको स्टीमर में बहुत ही केयरफुली इसको ट्रांसफ़र कर देंगे। तो यहाँ पे हमने इसको प्लेट को अपना इसमें सेट कर दिया है स्टीमर के अंदर। अब इसको ढक्कन लगा करके हम 12 से 15 मिनट के लिए पकने देंगे। बीच में आपको इसको खोलना नहीं है। बहुत ही परफेक्ट मेजरमेंट मैंने बताया है और बहुत ही स्टेप बाय स्टेप आपको बताया है, तो ये बिल्कुल बिगड़ेगा नहीं। तो यहाँ पर हो गए हैं 10 से 12 मिनट। तो मैं इसको चेक कर लेती हूँ, ढक्कन हटा देते हैं। ये देखिए हमारा जो बैटर है वो अच्छे से राइज़ हो गया है, हमारा dhokla अच्छे से पक गया है। तो एक बार नाइफ़ को प्रिक करके इसके अंदर चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे मेरा नाइफ़ क्लीन आ रहा है, हमारा dhokla अच्छे से पक चुका है। तो अभी हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और इसका स्टीम ख़त्म हो जाने तक इसको छोड़ देते हैं। तो यहाँ पे दो मिनट हो गए थे तो मैंने इसको निकाल लिया है। बहुत ही केयरफुली निकालिएगा क्योंकि बर्तन अभी भी गर्म है। तो ये देख सकते हैं आप, हमारा dhokla एकदम रेडी है। अब हमारा आधा काम तो हो गया, लेकिन अभी सबसे मेन काम ये है कि इसको डीमोल्ड करना है। तो डीमोल्ड कब करते हैं, जब ये एकदम ठंडा हो जाएगा तो अपने आप ये साइड्स को रिलीज़ कर देगा, तब हम इसको डीमोल्ड करेंगे। अभी इसको हम रेस्ट करने देंगे 10 से 15 मिनट के लिए। तो 10 से 15 मिनट हो गए हैं और ये देखिए हमारा जो dhokla का प्लेट है मैं आराम से हाथ से उठा पा रही हूँ, ये इतना ठंडा हो चुका है। तो अब क्या करेंगे, हम एक नाइफ़ की हेल्प से साइड्स को स्क्रेप कर लेंगे।
बहुत ही ईजीली हो जाता है, बिल्कुल भी आपको यहाँ पे दिक्कत नहीं आएगी। तो यहाँ पे एक प्लेट से मैं ढक करके इसको फटाक से पलट देती हूँ और इसको एक से दो बार टैप करेंगे और ये हमारा dhokla निकल गया है बड़े ही आसानी से। मैं आपको इसको उठा के दिखाती हूँ, ये कितना बढ़िया बना है, एकदम केक की तरह इसका टेक्सचर है। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया बना है और ये देखिए इसके इसमें जाली जो पड़ी है उससे पता चल रहा है कि ये कितना स्पॉन्जी है।
तो यहाँ पर हमारा dhokla अच्छे से रेडी हो चुका है। तो अभी हम इसको साइड में रख देते हैं और इसको तड़का देने की तैयारी कर लेते हैं। तो तड़का देने के लिए मैंने यहाँ पर गैस पे चढ़ा दिया है तड़का पैन। इसके अंदर डाल दिया है एक बड़ा चम्मच जितना कुकिंग ऑयल, अच्छे से गर्म होने दिया है और उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे एक छोटा चम्मच जितना राई। जैसे ही राई हमारा स्प्लटर हो जाएगा हम इसके अंदर ऐड कर देंगे आधा छोटा चम्मच जीरा। गैस का फ्लेम स्लो कर दें। उसके बाद इसके अंदर ऐड कर रही हूँ मैं एक बड़ा चम्मच जितना सफ़ेद तिल और मिर्ची इस तरीके से स्लिट करके डालें, अदरवाइज़ ये तेल में जाने के बाद ब्लास्ट हो जाती हैं क्योंकि पैक रहती हैं चारों तरफ से। तो मैंने यहाँ पे तीन से चार हरी मिर्ची स्लिट करके डाल दिए हैं। इसके बाद मैंने इसके अंदर दस से बारह पत्ते कड़ी पत्ता के डाल करके तुरंत गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है। अभी हम स्पून की हेल्प से इसके अंदर ये टेम्परिंग अपना स्प्रेड कर देंगे dhokla के ऊपर अच्छी तरीके से। आप देख सकते हैं वीडियो में, बस इसी तरीके से हमको सारा तड़का जो है इसके ऊपर फैला देना है। तो यहाँ पे मैंने दो ढोकले के हिसाब से, यानी कि दो प्लेट ढोकले के हिसाब से टेम्परिंग बनाई थी, तो आधा मैंने इसके अंदर डाल दिया है। तो मैं आपको इसको कट करके दिखाती हूँ। ये देखिए कितना बढ़िया इसके अंदर जाली पड़ी है और जितना ही जालीदार ये बनता है उतना ही फ्लफ़ी स्पॉन्जी आपका instantdhokla जो है वो बन करके तैयार होता है। तो अभी मैं इसके ऊपर बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल करके इसको गार्निश कर दूँगी और इसी तरीके से मैं दूसरा dhokla भी तड़का दे दूँगी। तो यहाँ पे हमारा dhokla बन करके तैयार हो गया है गर्मा गर्म। आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। इसको बना करके ट्राई ज़रूर कीजिएगा और अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ कमेंट में ज़रूर शेयर करना। मेरा ये छोटा सा एफर्ट अगर आपको ज़रा सा भी अच्छा लगा है ना तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर मेरे चैनल पर नए आए हैं तो तुरंत सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ज़रूर से दबा दीजिएगा ताकि इसी तरीके की यमी recipes मैं आपको दे सकूँ। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।